तो दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश में जो है स्कूल की फ़ीस को लेकर काफ़ी विवाद चल रहा था, ठीक है दोस्तों। काफ़ी जो पेरेंट्स है वो जो है शिक्षा मंत्री के घर पर जो है जा रहे थे, उनके घर के सामने धरना दे रहे थे, उनसे बार बार ये मांगे कर रहे थे कि भाई प्राइवेट स्कूल जो है अपनी मनमानी से फ़ीस जो है बढ़ा रही है। तो इसके खिलाफ जो है मध्य प्रदेश बोर्ड ने जो है एक्शन ले लिया है। मध्य प्रदेश बोर्ड ने एक आदेश जारी करके कहा है कि भाई अभी एम में कोई भी स्कूल जो है अपनी फ़ीस नहीं बढ़ा सकती है, ठीक है। जो है उनको निश्चित फ़ीस जो कि गवर्नमेंट द्वारा डिक्लेयर की गई है उनके हिसाब से उनको चलना पड़ेगा और कोई अगर स्कूल इसका पालन नहीं करती है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, उसका लाइसेंस भी रद्द किया जा सकता है, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार का आदेश है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम इसके थोड़ा सा आर्टिकल में आपको पढ़ के बताऊँ तो मध्य प्रदेश में प्राइवेट स्कूलों के लिए आदेश, प्राइवेट स्कूल नहीं बढ़ा सकते फीस, सरकार द्वारा आदेश जारी कर सभी स्कूलों जो कि प्राइवेट है उनके द्वारा चलाई जा रही है तो फीस का निर्धारण नहीं कर सकते, ना ही अधिक से अधिक फीस ले सकते हैं और केवल उतनी ही फीस ले सकते हैं जितनी तय की गई है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर केवल प्राइवेट स्कूल आपसे केवल ट्यूशन फीस ले सकती है जो कि कंडक्ट वे कराती है, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊँ तो विषयांतर के संदर्भित तो देखिए नौ बारह दो हज़ार बीस को ये आदेश पारित किया गया था कि कोई भी प्राइवेट स्कूल कोविड में अपनी फीस नहीं बढ़ा सकते, ठीक है, जो कि आपको उन्नीस बीस सत्रह के लिए लागू था और ये जो है इन्होंने बीस इक्कीस या इक्कीस बाईस के लिए भी इसे लागू कर दिया है, ठीक है। अगर मैं आदेश की बात करूँ तो गवर्नमेंट ने कुछ इस प्रकार से विषय दो हज़ार इक्कीस बाईस में गैर अनुदान प्राप्त अशासकीय विद्यालय द्वारा प्रभारी फीस के संबंध में आदेश जारी किया है, ठीक है। इसमें विषयांतर्गत संदर्भित विभागीय समस्त परिपत्र दो हज़ार, ठीक है, ये जो है चीज़ें हैं वो पुराने से जुड़ी हुई है। अगर हम देखें तो देखिए आगे इस update में देखते हैं, आगामी आदेश तक गैर अनुदान प्राप्त शासकीय प्रबंधन द्वारा शिक्षक शुल्क, शिक्षण शुल्क, ट्यूशन फीस के अतिरिक्त अन्य कोई छात्रों से अभिभावकों पर प्रभारित नहीं की जाएगी। मतलब जो आपको जो शिक्षण शुल्क ही लिया जाएगा और ट्यूशन फीस ही ली जाएगी, बाकी इसके अतिरिक्त आपका जो खेल शुल्क है और जो दुनिया भर के शुल्क लगाते हैं। आपको मैं बता दूं कि 50% जो आपकी स्कूल की फ़ीस होती है प्राइवेट स्कूल की, वो केवल आपकी शिक्षण शुल्क ली जाती है। 50% आपसे खेल शुल्क, पानी का शुल्क और वहाँ से ऐसी अनगिनत चीज़ें आपसे आपकी ली जाती है, ठीक है। यहाँ पर एक तीन दो हज़ार इक्कीस द्वारा जारी आदेश के द्वारा कंडिका और उपकंडिका चार को आगामी आदेश तक निष्प्रभावी किया गया है, किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों कुल मिला के बात करें तो यहाँ पर प्राइवेट स्कूल की मनमानी खत्म हो चुकी है। अगर प्राइवेट स्कूल आपसे अगर आपसे रसीद में अगर लिख देती है कि भाई हम आपसे खेल शुल्क ले रहे हैं या इस प्रकार का शुल्क ले रहे हैं तो आप उसके खिलाफ जो है कार्रवाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आज के update में दोस्तों इतना ही, जिसमें प्राइवेट स्कूल जो अपनी फ़ीस नहीं बढ़ा सकती हैं, ठीक है, इसके प्रति आप सतर्क हो जाइए और जो भी आपके भाई बहन या प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हो या फिर आप भी प्राइवेट स्कूल में हो तो ये जो है आदेश का पालन कीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।